अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज की इस video में हम simple and elegant kurti की कटिंग सीखेंगे with unique neck design. Videos को अच्छी तरह समझने के लिए प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखें। मैं स्टेप बाय स्टेप आप लोग को एक्सप्लेन करके बताने वाली हूँ। इस kurti को बनाने के लिए मैं मेहंदी ग्रीन कलर की दो मीटर लियोन फैब्रिक ली हूँ। मेज़रमेंट आपको स्क्रीन पे मिल जाएगी। बिना टाइम वेस्ट किए हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने फैब्रिक को लेंथ वाइज फोर फोल्ड कर लेनी है। ये बिगनर्स के लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है video. kurti की हमारी जितनी लेंथ है चालीस इंच, मैं दो इंच कम करके यहाँ पे अड़तीस इंच पे मार्क करी क्योंकि दो इंच की हमने लेस अटैच करनी है। शोल्डर के लिए हम यहाँ पे छः इंच पे मार्क करेंगे और आर्म होल के लिए मैं यहाँ पे साढ़े छः इंच पे मार्क कर रही हूँ। इस दोनों निशान को इस तरह से मिला देंगे। यहाँ पे हम चेस्ट के लिए मार्क करेंगे। चेस्ट के फोर्थ पार्ट में यहाँ पे साढ़े आठ इंच पे मार्क कर रही हूँ और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए। आप अपने मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग मार्क करेंगे, फार्मूला यही यूज़ करेंगे। अब यहाँ पे हम चाक के लिए निशान लगाएंगे। चाक में बारह इंच पे मार्क कर रही हूँ और एक निशान हम यहाँ पे मिडल में लगाएंगे छः इंच पे। सेम हमने जितने आर्म होल के लिए निशान लगाई है इस साइड पे भी निशान मार्क करेंगे साढ़े छः इंच। इसके बाद यहाँ पे हम चाक जितना निशान लगाएंगे बारह इंच और एक मिडल पॉइंट में छः इंच पे मार्क करेंगे। यहाँ पे जो हमने मिडल पार्ट निशान लगाई है वेस्ट के लिए निशान लगाएंगे। फोर्थ पार्ट में साढ़े छः इंच पे मार्क करी हूँ और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए। यहाँ पे हम हिप के फोर्थ पार्ट में साढ़े सात इंच पे मार्क कर रही हूँ और यहाँ पे फोल्ड करने के लिए मैं एक इंच दो पॉइंट पे मार्क कर रही हूँ क्योंकि हमने ज़्यादा फैब्रिक नहीं रखनी होती इसलिए। ये नापने के बाद ट्वेल्व इंच है। अच्छे से हम दोनों हाथों की मदद से इसे राउंड शेप देंगे। इंची टेप की मदद से स्ट्रेट निशान देने से वो फिटिंग्स अच्छी तरह नहीं बॉडी में आती है, तो इस तरह से हम हल्के हाथों से राउंड शेप लगाएंगे दोनों निशान को अच्छे से डार्क कर लेंगे। इसके बाद हम आर्म होल के लिए मार्किंग करेंगे। आर्म होल की जो हमने लेंथ मार्क की उसके मिडल पॉइंट में निशान लगाएंगे तीन इंच दो पॉइंट और हाफ इंच अंदर की तरफ फ्रंट आर्म होल के लिए। यहाँ पे हम फ्री हैंड से बैक साइड आर्म होल के लिए निशान लगाएंगे और हाफ इंच जो हमने मार्क किया वो फ्रंट आर्म होल के लिए हल्के हाथों से राउंड शेप देंगे। तो इस तरह से हमारे आर्म होल की मार्किंग हो गई है। इसके बाद नेक की विड्थ हम यहाँ पे ढाई इंच पे मार्क करेंगे और हाफ इंच डाउन करेंगे शोल्डर की साइड पे, ताकि हमारा जो कांधा है वो बिल्कुल अच्छे से बैठ जाए, नीचे की तरफ ना गिरे। तो इस तरह से मार्किंग होने के बाद अब हम दामन के लिए निशान लगाएंगे। जितना हमने हिप के लिए निशान लगाया सेम हम साढ़े सात इंच पे दामन के लिए निशान लगाएंगे और एक इंच दो पॉइंट एक्स्ट्रा, क्योंकि दामन हमने एक स्ट्रेट रखनी है। अगर आपने घेरा देनी है तो आप दामन थोड़ा एक्स्ट्रा ले सकते हैं। मैं यहाँ पे सेम मार्किंग की हूँ। इस दोनों निशान को हम स्ट्रेट इंची टेप की मदद से मिला देंगे। अगर आपके पास स्केल है तो आप स्केल का यूज़ कर सकते हैं। मैं इंची टेप की मदद से मिला रही हूँ। तो इस तरह से हमारी मार्किंग कंप्लीट हो गई। अब हम कटिंग करेंगे।
पहले हम बैक साइड आर्म होल की कटिंग करेंगे, उसके बाद फ्रंट वाले आर्म होल की कटिंग करेंगे, शेप देंगे। I hope guys आप लोग को ये video पसंद आए। अगर आपको इस video के रिगार्डिंग कोई भी डाउट्स है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं बहुत जल्द आप लोगों को रिप्लाई दूंगी। और चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे चैनल को सपोर्ट करें। वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। इस तरह से कटिंग करने के बाद जो हमने यहाँ से चाक बनानी है वहाँ पे छोटे से कट्स लगा देंगे ताकि चाक बनाने के टाइम पे हमें कोई भी दिक्कत ना हो। नीचे की तरफ भी जो हमने निशान लगाई है वहाँ पे भी एक छोटा सा कट लगा लेंगे। उसके बाद हमने एक पीस सिंगल पार्ट को उठानी है और सेम निशान हम मार्क करेंगे। ये हमारे बैक वाली साइड के ऊपर ये निशान की मार्किंग होगी, बिल्कुल सेम। तो इस तरह से हम यहाँ पे हल्के हाथों से इसे राउंड कर देंगे। ये बिल्कुल हमारी सेम मार्किंग होनी चाहिए ताकि फिटिंग्स के टाइम हमें कोई भी दिक्कत ना आए। ये हमारी बैक वाली पार्ट, एक पार्ट को हम निकाल देंगे और फ्रंट वाले पार्ट को इस तरह से डबल फोल्ड करेंगे और हमने जो आर्म होल के लिए हाफ इंच अंदर की तरफ निशान लगाई है उस निशान के ऊपर हम कटिंग कर लेंगे। इस तरह से फ्रंट और बैक साइड की कटिंग करने के बाद हम अपने स्लीव्स की कटिंग करेंगे, जिसके लिए मैं फैब्रिक को फोर फोल्ड में रखी हूँ लेंथ वाइज। इस तरह से फोर फोल्ड करने के बाद स्लीव्स की जो हमारी लेंथ होगी इसकी मार्किंग करेंगे। स्लीव्स की लेंथ हमारी सोलह इंच की है, एक इंच प्लस करके हम सत्रह इंच पे मार्क करेंगे। सेम मार्किंग हम दूसरी साइड पे करेंगे सत्रह इंच पे और इस दोनों निशान को हम मिला देंगे। इस तरह से मिलाने के बाद जो इसकी फोल्ड करने के बाद जो इसकी विड्थ है वो मैं दिखाती हूँ आप लोगों को, इलेवन इंच की है। इसके बाद हम यहाँ पे हम आर्म होल के लिए निशान लगाएंगे। मैं यहाँ पे नाइन इंच पे लगा रही हूँ और तीन इंच यहाँ पे हम निशान लगाएंगे शेप देने के लिए। इस दोनों निशान को हम हल्के हाथों से मिलाते हुए ऊपर की तरफ शेप देंगे आर्म होल के लिए। उसके बाद यहाँ से हल्के हाथों से अंदर की तरफ राउंड शेप देते हुए ये हमारी पाकिस्तानी स्टाइल स्लीव्स हैं तो इस तरह से शेप देंगे। डेढ़ इंच ऊपर की तरफ मार्किंग करेंगे और ये जो हमने स्ट्रेट निशान लगाई है इसके मिडल पॉइंट पे एक निशान लगाएंगे साढ़े पाँच इंच और इस दोनों निशान को हम हल्के हाथों से राउंड देते हुए इस तरह से मैच कर लेंगे। इसके बाद हम सेम कटिंग करेंगे इसकी। इस तरह से कटिंग होने के बाद यहाँ पे जो हमने अंदर की तरफ शेप दी इसकी जो विड्थ मैं आप लोगों को बता दे रही हूँ आठ इंच की है। इसके बाद हम दो पीस उठाएंगे। ये हम फ्रंट के लिए यहाँ पे हाफ इंच की निशान लगाएंगे ताकि हमारी जो फ्रंट वाली स्लीव्स है वो अच्छे से फिटिंग के अकॉर्डिंग बैठ जाए। यहाँ पे दो पीस को उठाते हुए हम इस तरह से हल्के हाथों से शेप देंगे।
इसके बाद यहाँ पे हम मार्क लगा लेंगे एक, ये हमारी फ्रंट वाली साइड की होगी। इसके बाद हम अपने फ्रंट नेक की कटिंग करेंगे पेस्टिंग पेपर पे, जिसके लिए मैं डबल फोल्ड में पेस्टिंग पेपर रखी हूँ। इसकी लेंथ यहाँ पे नाइन इंच है और इसकी जो विड्थ है यहाँ पे पाँच इंच है। इसके बाद हम नेक की मार्किंग करेंगे। नेक के लिए मैं चार इंच पे मार्क कर रही हूँ। ये हमारी बड़े वाली नेक की कटिंग होगी पहले। तो इस तरह से नेक की जो लेंथ है मैं यहाँ पे सात इंच पे मार्क कर रही हूँ, क्योंकि मैं थोड़ा सा लेंथ ज़्यादा पहनती हूँ। आप यहाँ पे छः या साढ़े छः भी मार्क कर सकते हैं। तो इस तरह से हम एक बॉक्स रेडी कर लेंगे। इस तरह से बॉक्स रेडी करने के बाद यहाँ पे हम हल्के हाथों से वी शेप देंगे राउंड करते हुए। पहले हम डॉट डॉट करके इस तरह से मैच करेंगे। निशान परफेक्ट होने के बाद इसे हम डार्क कर लेंगे। इस तरह से बड़े वाले नेक की मार्किंग करने के बाद अंदर की तरफ हम एक ढाई इंच पे मार्क करेंगे छोटे वाले नेक के लिए। और इसकी जो लेंथ मैं तीन इंच पे मार्क कर रही हूँ, आप यहाँ पे ढाई इंच भी दे सकते हैं। इस तरह से हम एक बॉक्स रेडी करेंगे तीन इंच की और इस दोनों निशान को इस तरह से मैच कर देंगे। उसके बाद हल्के हाथों से अंदर की तरफ हम राउंड शेप देंगे। ये ज़्यादा डार्क नहीं करनी है क्योंकि ये हमारी राउंड नेक बोट नेक होने वाली है, तो इसे हम हल्के हाथों से ऊपर की साइड से ही हल्का मैच करेंगे राउंड। इसकी जो हमने चौड़ाई रखनी है वो यहाँ पे मैं हाफ इंच एक पॉइंट ले रही हूँ। आप हाफ इंच भी ले सकते हैं, मैं एक पॉइंट ज़्यादा दे रही हूँ। इस तरह से मार्क करेंगे। सेम हम निशान पूरे राउंड में लगाएंगे। नीचे की तरफ भी मैं हाफ इंच एक पॉइंट पे निशान लगा रही हूँ और इस निशान को डॉट डॉट करते हुए मैच कर रही हूँ। आप हाफ इंच एक पॉइंट देते हुए पूरे अच्छे से राउंड कर सकते हैं और इस निशान को हम डार्क कर लेंगे। इस तरह से निशान लगाने के बाद अब बड़े वाले नेक की हम यहाँ पे बाहर की साइड मार्जिन लगाएंगे एक इंच पे। पहले मैं डॉट डॉट करके निशान लगा रही हूँ एक इंच पे, उसके बाद इसे मैं डार्क कर लूँगी। आप चाहे तो एक इंच करते हुए पूरे में निशान लगा लें। इस तरह से हम इसकी सेम कटिंग करेंगे। इस तरह से बड़े और छोटे नेक की कटिंग करने के बाद इसे हम एक एक्स्ट्रा फैब्रिक के ऊपर रखते हुए आयरन की मदद से पेस्ट कर लेंगे। पेस्ट करने के बाद हाफ इंच की फैब्रिक रखते हुए मैं कट की हूँ और छोटे छोटे नॉचेस लगाई हूँ ताकि हमें फोल्ड करने में प्रॉब्लम ना हो और फिनिशिंग बहुत ज़्यादा आए। तो इस तरह से हमने फिनिशिंग के साथ इसे फोल्ड कर लेनी है। इसके बाद हम kurti के ऊपर नेक रेडी करते हैं। kurti को इस तरह से फोल्ड करेंगे शोल्डर की साइड से और मिडल में एक छोटा सा कट लगाएंगे। ये हमारी मार्किंग पॉइंट होगी। इस तरह से कट लगाने के बाद बड़े वाले नेक को हम लेंगे जो हमने पेस्टिंग करके रखी हुई है। इसे भी डबल फोल्ड करने के बाद मिडल में एक छोटा सा कट लगा लेंगे सेम।
और मिडल से इस तरह से मिलाते हुए रखेंगे और पहले हम एक सीधी सिलाई लगाते हुए इसे बिठा लेंगे। उसके बाद सेम सिलाई लगाते हुए इसे पीछे के साइड पे पलट लेंगे। इस तरह से आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा फिनिशिंग के साथ हमारी नेक रेडी हो गई है। बैक साइड पे हम हैंड स्टिच कर लेंगे। इसके बाद हम अपने छोटे वाले नेक बोट नेक को रेडी करेंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक के ऊपर इसे रखते हुए इस तरह से सिलाई लगाएंगे और हाफ इंच की फैब्रिक रखते हुए अंदर की साइड से इसे कट कर लेंगे। कट करने के बाद छोटे छोटे नॉचेस लगाएंगे और इसे हम पीछे के साइड पे पलट लेंगे। पलटने के बाद आयरन की मदद से इसे सेट कर लेंगे। तो इस तरह से हमारी नेक सेट हो गई है। इसके बाद हम हाफ इंच की फैब्रिक रखते हुए इसे कट कर लेंगे राउंड शेप। आप चाहें तो यहाँ पे निशान लगा के कट कर सकते हैं। मैं इस तरह से हाफ इंच की फैब्रिक कट कर दे रही हूँ। इसके बाद जो हाफ इंच की फैब्रिक हमने रखी है, इसके अंदर की साइड रखते हुए हमने फोल्ड करनी है। इसके पहले हम यहाँ पे एक लुपियाँ लगाएंगे। तो लुपी को किस तरह से ऐड करनी वो आप देख लें। इसके मिडल पे हम इस तरह से मैच करके रखेंगे। लुपियाँ हमने रेडी कर ली है। लुपियों की जो लेंथ है आप यहाँ पे मैं मार्क करके दिखा रही हूँ। यहाँ मैं पाँच से छः इंच की ली हूँ और इसे इस तरह से अंदर रखते हुए नीचे की तरफ ऐड करूँगी। पहले हम ऊपर की तरफ जॉइंट कर लेंगे फोल्ड करते हुए, उसके बाद हम नीचे की तरफ बिठाएंगे। सेम हमने दो और लुपियाँ इस तरह से रेडी करनी है। मैं दो इंच की दो और लुपियाँ ऐड की हूँ। इसके बाद हम यहाँ पे दो इंच पे मार्क करेंगे। सेम दूसरी साइड पे भी हम दो इंच पे मार्क करेंगे और इस दोनों लुपियों को हम इस तरह से बिठाएंगे अंदर की तरफ। पहले हम सिलाई लगा लेंगे, उसके बाद जो हमने kurti रेडी की बड़े वाले नेक के साथ इसे ऐड करेंगे इस तरह से। पहले फोल्ड करते हुए हमने लुपियाँ ऐड करनी है राउंड नेक पे, उसके बाद हमने जो बड़ी वाली नेक है नीचे की साइड से डालते हुए इसे ऐड करनी है इस तरह से। ये बिल्कुल परफेक्ट बन गई है, आप देख सकते हैं। इसके बाद हमने यहाँ पे पल्स लगा लेनी है। पल्स लगाने के बाद जो इसकी लुक है काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल आने वाली है। ये काफ़ी ज़्यादा Unique neck design है, आप ज़रूर ट्राई करें। इसके बाद हम अपनी बैक नेक रेडी करेंगे, जिसके लिए मैं पेस्टिंग पेपर डबल फोल्ड में रखी हूँ। यहाँ पे लेंथ इसकी आठ इंच की है, इसकी जो विड्थ है यहाँ पे साढ़े तीन इंच की है। नेक की जो लेंथ है हम यहाँ पे साढ़े छः इंच पे मार्क करेंगे। आप कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। सेम निशान हम दूसरे साइड पे लगाएंगे और इस निशान को हम स्ट्रेट कर लेंगे। नेक की चौड़ाई मैं ढाई इंच पे मार्क कर रही हूँ। इस तरह से ढाई इंच पे नीचे की तरफ मार्क करेंगे और इस दोनों निशान को मिला देंगे हम। इस तरह से मैच करने के बाद मिडल पॉइंट पे एक निशान लगाएंगे। मैं तीन इंच दो पॉइंट पे मार्क कर रही हूँ। यहाँ पे हल्के हाथों से राउंड शेप देंगे, ये ज़्यादा डार्क नहीं देंगे क्योंकि नेक हमने हल्की बनानी है। इसके बाद हम एक इंच पे मार्क करेंगे। इस तरह से निशान मार्क करने के बाद हम इसकी सेम कटिंग कर लेंगे।
इस तरह से नेक की कटिंग करने के बाद इसे हम एक्स्ट्रा फैब्रिक के ऊपर पेस्ट कर लेंगे और हाफ इंच की मार्जिन रखते हुए कटिंग करके इसे फोल्ड कर लेंगे। इसके बाद हम इसे डबल फोल्ड करेंगे मिडल से, मिडल में एक छोटा सा कट लगाएंगे। सेम हम अपनी kurti के शोल्डर को भी इस तरह से डबल फोल्ड करेंगे और मिडल में एक कट लगाएंगे। इस तरह से कट लगाने के बाद इसे हम सीधी साइड से मिलाते हुए रखेंगे। आप चाहे तो यहाँ पे डोरी ऐड कर सकते हैं, मैं डोरी ऐड नहीं कर रही हूँ। मिडल से एक स्ट्रेट निशान लगाते हुए नेक रेडी कर लेंगे। इस तरह से पीछे के साइड पे हैंड स्टिच कर लेंगे। इसके बाद फ्रंट वाले पार्ट पे हम दामन के लिए डिज़ाइनिंग करेंगे। यहाँ पे मैं बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल लेस एंड पर्ल्स के साथ डिज़ाइनिंग करने वाली हूँ दामन पे, जिसके लिए मैं यहाँ पे फोर इंच मार्क कर रही हूँ। इस तरह से मार्क करने के बाद इसे हम स्ट्रेट करते हुए मिला लेंगे और हम इसकी कटिंग कर लेंगे। मिडल से भी ये चार इंच की है। अच्छे से स्ट्रेट निशान लगानी है ताकि दामन हमारी परफेक्ट बन कर आए। इस तरह से कटिंग करने के बाद यहाँ पे हम एक लेस ऐड करेंगे। इस तरह की मैं वाइट लेस ली हूँ। इसके ऊपर रखते हुए इस तरह से डबल फोल्ड करेंगे हम। ये आपको मार्केट में इजीली अवेलेबल है, मिल जाएगी। डबल वाले पार्ट को भी मैं इसके ऊपर रखते हुए फोल्ड कर ली हूँ। इसके बाद मिडल से हम एक और कट लगाएंगे, जिसके लिए मैं मिडल में निशान लगा रही हूँ। दो इंच से थोड़ा सा कम है, दो पॉइंट। तो इस तरह से हम मार्किंग करते हुए स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे। इस तरह से लाइन ड्रॉ करने के बाद इसकी भी हम कटिंग कर लेंगे। सेम लेस हमने एक और लाइन अटैच करनी है, इसलिए सीधी साइड से मिलाते हुए रखेंगे। इस तरह से पलटने के बाद दूसरे वाले पार्ट को उसके ऊपर रखते हुए इस तरह से मिला लेंगे। इसके बाद जो हमने ये वाली लेस अटैच करनी है, लेस को हम ऊपर की साइड से इस तरह से मिलाते हुए रखेंगे। हाफ इंच की सिलाई देते हुए इसे सीधी साइड में पलट देंगे। तो ये हमारी लेस बिल्कुल अच्छे से अटैच हो गई। उसके बाद ये छोटे वाले पर्ल्स को हम लेस के मिडल में अटैच करेंगे। इस तरह से सेम हम अपने स्लीव्स और दामन दोनों रेडी करेंगे लेस और पर्ल्स के साथ। ये बनने के बाद काफ़ी ज़्यादा प्यारी लगने वाली है डिज़ाइन। तो आप देख सकते हैं ये पर्ल्स भी हमारी अटैच हो गई है, लेस के मिडल में लगाई हूँ मैं। ये स्लीव्स हमारी दोनों सेम तरीके से बनी है और ये दामन। इसके बाद हम अपनी शोल्डर अटैच करेंगे। फ्रंट वाले पार्ट को सीधी साइड से रखेंगे और बैक वाले पार्ट को इसके ऊपर सीधी साइड से मिलाते हुए रखेंगे इस तरह से। जो हमने बोट नेक बनाई है, बोट नेक से इस तरह से मिलाते हुए यहाँ पे हाफ इंच की मार्जिन देते हुए शोल्डर अटैच करेंगे। ये इस तरह से आप देख सकते हैं।
तो इस तरह से हमारी शोल्डर अटैच हो गई। मैं यहाँ पे चाप की सिलाई भी लगा ली हूँ। इसके बाद हम अपनी स्लीव्स अटैच करेंगे। हमने जो निशान लगाई थी क्रॉस निशान, उसे हम सीधी साइड से मिलाते हुए रखेंगे और इस तरह से बिठाएंगे। सेम हम अपनी दूसरे वाली स्लीव्स को भी लगाएंगे। जो हमने क्रॉस निशान लगाई उसे हम सीधी साइड से मिलाते हुए रखेंगे और यहाँ पे बैक वाले पार्ट से मिलाते हुए इस तरह से राउंड से बिठा लेंगे। तो ये हमारी स्लीव्स बैठ गई है अच्छे से। आप चाहे तो यहाँ पे चाप की सिलाई लगा सकते हैं, मैं नहीं लगा रही हूँ। इसके बाद हम फिटिंग के लिए निशान लगाएंगे। तो इसे हम सीधी साइड से डबल फोल्ड करेंगे या आप अपने फिटिंग्स के अकॉर्डिंग लगाएं। यहाँ पे निशान मैं स्लीव से मिलाते हुए लगाई हूँ। इसके बाद इस तरह से सिलाई लगाने के बाद दामन को फोल्ड करेंगे हम। इस तरह से डबल फोल्ड करते हुए यहाँ पे दामन बनाएंगे चाक। सेम हम दूसरी वाली साइड पे भी करेंगे, डबल फोल्ड इस तरह से करेंगे और अपनी चाक रेडी कर लेंगे। इस तरह से हम बहुत आसान तरीके से अपनी Dress रेडी कर सकते हैं। अगर आपको हमारी ये video पसंद आई तो प्लीज़ हमारी वीडियोस को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। Thank you so much.